बेनी पट्टी हंचल के सोहरोल में बुद्धवार को दो बच्चे की मौत मोहिन में डूबने से हो गए मिली जानकारी के अनुशार मिलतक बच्चे अपने गाउं के ही चार पांच अन्य साथियों के साथ घर से करीव आधा किलोमीटर दूर एक मजीद मोहिन पर गया था मजीद मोहिन के एक किनारे पर गढ़ा था जिसमें अशनान करने के दारान दोनों बच्चे डूब गए उसके साथ अशनान कर रहे अन्य बच्चों को इसकी भनक लगी तो गाउंवा कर ग्रामिनों को बताई ग्रामिनों ने आनन फानन में मोहिन किनारे पहुँच बच्चे को गढ़े से बाहर निकाला लेकिन तब तक देर हो चुकी थी और दोनों बच्चे की मौत हो चुकी थी उदर दो बच्चों की डूब कर मौत होने की जानकारी मिलते ही बेनी पठी थाना पुलिस मौके पर पहुँच गई मृतक के परिजनों ने सब का पुष्टमाटम कराने से साब तोर पर इनकार कर दिया जिसके बाद प्रशासन लवट आई मृतक के परिजनों के द्वारा पुष्टमाटम नहीं कराने को लेकर कागज बना कर प्रशासन को सौप दिया गया गाउं में एक साथ दो बच्चों की मौत से मातमी सन्नाटा पसरा हुआ है वहीं मृतक के परिजनों का रो रोकर भुरा हाल बना होगा है देखिए इस दावरान ग्रामिन और मृतक के निकट परिजनों ने क्या कुछ बताया है दोनों बच्चे जोई खेलने के लिए गय थे पांच बच्चे थे उसमें लेकिन तीन बच्चे आ गए और फोन के माध्यम से जानकारे मिली कि बच्चे ढूब गए है तो धूनने पानी में ढूंडा गया तो मिर्थ पाया गया बच्चे निकले तो मिर्थ पाया गया वहां पर संकर जादव थे और अनील जादव और एक और है कौन था? अधीत है, वो लोग पानी में डूप करके पानी में ढूण रहे थे, रसी बान के निकाले तो मिर्थ पाया गया बच्चे क्या नाम है बच्चे था? महमद अयान और पिता महमद फयाज, दूसरा था महमद दिलसाद, पिता महमद जुबेर अधीत है, दूनों पूर्ष में थे, दूनों दोस्ट था, दोनों छोट बच्चा दोस्ति लगा हुया था पुलिस परसा से नाही थी, करवाई नहीं हम लोगोंने आवेदन दिया है कि कोई पोस्ट मास्तन नहीं करवाना है पधिनके पीता जी गा क्या नाम है? अब बेनी पट्टी में जोला प्रिंटिंग की फैक्टरी जहां कम खर्च में क्वालिटी वाले जोले बनाया जाते हैं इमाई पर भी यहां से माल ओन टाइम डिलिबरी ले जा सकते हैं साथी लड़की की शादी में यहां मिलता है मुफ्ट में जोला तो आजी संपर्ट करें शाम एंटरप्राइजे बेनी पट्टी बेटा बाजार नियर ग्रामेन बैंक